आपने हाइड्रेटेड रहवा माते आखा दिवस मां केटला ग्लास पाणी पीवु जोए नमस्कार डर्सक मित्रों खबर्चे.डवीका आपनू स्वादव करुछ मित्रों आजे आपने वाद करी सुँ पाणी विसे जी हाँ मित्रों तमें गणी जग्याए वाची हसे अथवा सांबर्यू हसे के जड़ एज जीवन, जिरा पर्थी कही शकाए के पाणी आपना जीवन माते केटलू महत्वन नुँछ अन्ने तमे पन जानताज असो के पाणी नू महत्व आपना जीवन मा आपना स्वास्थ्याई माते आपना शरीर माते केटलू महत्व धरागेशु। तिया आज आपने वाद करी सुँ आपने हाईड्रेटेड रहवा माते आखा दिवसमा केतला गलास पाणी पीव जो ए आसनाथेज जो तमे लाम्बु आयूश्य जिवा मांगो शु। तो तमारे केतला ग्लास पाणी दर्रोज पीउजोये जेठे करीने आपनों स्वास्थियाई सारू रहे औने आपनों शारीरी क समस्यावनों साम्नों नहीं कर्वो पड़े। यारे वाद करी सु विगते केटला ग्लास दा रोज पाणी पीव पड पीव जोए तेवी से गणा संसोधको लांबा समय सुधी जीवानी रीतों शोधी रहिया छे अने कुद्रती व्रुद्धत्व प्रक्डियाने वेगापती आदतों पन सोधी रहिया छे लैंसेत मां एक नव शंसोधन सुच्वे छे के डिहाइद्रेशन जड़पी व्रुद्धत्व अने जीवन टुकावी शके छे जेओ योग्यरीते हाइद्रेटेट रहे छे तेओ पाणी न पीता लोको करता वधू समय सुधी जीवी शके छे आसीवाई दिहाइद्रेशन थी रदै अने फेपसाना रोगोंनु जोखंपन वती शके छे छे संसोधको ए पूर्वधाणाने चकास्वा मांगता हता के हाइद्रेटेट रहवा थी भुद्धत्व प्रक्रिया दिमिखाई शके छे तेओए अभ्यासमा भागलेना रा 11,000 थी वधू लोको पर 3 दाइका थी वड़ू नो डेता त्रेक करियो अभ्यासना सहभागियोंने 5 मुलाकातो पर जोवामा व्याग बे तेमना 50 ना दाइकामा अने 46,99 वर्सनी वईवच्चे संसोधकोए व्यक्तिना पाणीना सेवन अने ते निरजली कृत छे केक चैम ते नक्की करवा माते सीरम सोधियम परिक्षन नू उप्योग करियों आटेस्ट कोईना लोहीमा केटलू सोधियम छे टेत पासे शे मैयो क्लिनिक अनुशार व्यक्तिना लोहिमा सोधियमनु सामानिय स्तर 135-134MMOL प्रती लितर नी वच्चे हो चोई त्यारे संसोधननुप परिणाम सुमाव्यू तेनी वाद करिये तो संसोधको ये सोधिक आडियू छे के 145MMOL प्रती लितर करता वधु सोधियमनु स्तर अकाड मृत्यू ना जोखम साथे संक्राए लुचे 142MMOL प्रती लितर अटवा तेथी वधू सोधियमनु स्तर क्रौनिक रोपना बट्ता जोखम साथे संक्राए लुचे लुचे અનો અર્થે છે કે સીરમ સોધ્યં સ્તર 122 mmol પ્રતી લીતર અથવા તેથી વધું હાય તેવા લોકો અકારે મૃત્યુ કેટલુ પાની પિવુ જોયે તેની વાદ કતે યુએ સીડીસી અનુશાર કોયે કેટલુ પાની પિવુ જોયે તેની કોઈ હાની નું આપણ્યે કેને કેને પ્રવાહી પિવાનો પ્રયાસ કરો ખાસકરીને જો તમને શંકા હોય કે તમારુ શરીર દી હાઇદ્રેટેટ છે તમારા ડોક્તર સાથે બાર કરો કે તમે દિવસ્ભર કેવી રીતે એટલે કે 3.6 લીતર અને મહીલા ઓએ 11.5 ગ્લાસ એટલે કે 2.7 લીતર પાણી પીવ જોઈએ જેથી કરીને તેઓ હાઇડ્રેટ એન્ગ્ય લીડે છાણં શામેછ ઐાય માણ કામં જંાાણને